Hi friends, how are you? Welcome again in Exam Guru. तो हम चर्चा कर रहे थे UP TET के और CTET के और NET में आने वाले पेडागोगी यानी बाल मनोविज्ञान से संबंधित प्रश्नों की, ठीक है। तो इससे पहले मैंने टोटल पाँच वीडियो कंप्लीट कर लिए हैं, ये छठा वीडियो है। इसमें मैंने कुछ विशेष विचारकों और टीचिंग से संबंधित तथ्यों का क्वेश्चन के रूप में कैसे प्रश्न आते हैं, कैसे प्रश्न बनते हैं, कैसे प्रश्न आए हुए हैं, उनको मैंने समाहित किया है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से कुछ बताना चाहूँगा। ये चैनल का नाम है, इसको आपको जो है सब्सक्राइब, नीचे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, इसको आपको सब्सक्राइब करना है। क्यों करना है? अगर इसको सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको ये बार बार ढूँढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी वीडियो कहाँ गया, मुझे दोबारा देखना है। अगर आपको वीडियो दोबारा देखना है तो अगर आप सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आप जो है आसानी से वीडियो को ढूंढ पाएंगे। और मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो वो आप लोगों को तुरंत जो है नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि कोई नया वीडियो, इसका अगला सीरीज़ का नया वीडियो अपलोड हुआ है, तो आसानी से आपको जो है अपडेट मिलते रहेंगे। तो सब्सक्राइब करें वीडियो को और वीडियो देखने के बाद कमेंट करें। अगर आपको कुछ और जानकारी चाहिए तो उसके बारे में कमेंट करें, मैं उसके लिए भी कुछ वीडियोस बना दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ठीक है। UP TET CTET 2017 परीक्षा में हंड्रेड परसेंट सफलता पाने के लिए एक बार पूरे वीडियो को अवश्य देखें, ठीक है। इस वीडियो को शेयर करें ताकि ये उन सब सब तक पहुंचे जो गांव में बैठे हैं या फिर कहीं दूर दराज इलाकों में हैं या फिर पैसे नहीं हैं कोचिंग ज्वाइन करने के लिए, तो वो इस वीडियो को देख के लाभान्वित हों, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं पहला प्रश्न, ठीक है। ये इस सीरीज़ में साठवां प्रश्न है। इसके पहले मैंने जो है फिफ्टी नाइन वीडियोज़ कवर किए थे पिछले वीडियो में। तो ये देखिए आप लोग प्रश्न के रूप में कैसे TET में क्वेश्चंस आते हैं। दो विद्यार्थी एक ही अवतरण को पढ़ते हैं फिर भी इसके भिन्न अर्थ निकालते हैं, उनके बारे में निम्नलिखित में से क्या सत्य है, ठीक है। तो संभव है क्योंकि व्यक्ति के अधिगम को विविध कारणों विभिन्न विधियों से प्रभावित करते हैं, ठीक है। जो व्यक्ति का अधिगम होता है उसमें कई सारे कारण होते हैं जो उनके अधिगम को प्रभावित करते हैं, इसके कहने का मतलब यही है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार अधिगम अपने स्वभाव में कैसा होता है? ये पहले क्वेश्चन आया हुआ है। इसका उत्तर होगा सक्रिय और सामाजिक, ठीक है। तो अगला प्रश्न है, विद्यार्थियों को स्वतंत्र रूप से चिंतन करने तथा प्रभावशाली शिक्षार्थी बनने में सक्षम बनाने हेतु शिक्षक के लिए क्या महत्वपूर्ण है? इसका उत्तर होगा विद्यार्थियों को सीख सिखाना कि किस प्रकार से अपने अधिगम का अनुवीक्षण करें।
अगला प्रश्न है, यदि कोई शिक्षिका चाहे कि उसकी विद्यार्थी समस्या समाधान कौशल प्राप्त कर लें तो विद्यार्थियों को कैसे क्रियाकलापों में लगाना चाहिए? ये देखिए, ये क्वेश्चन सारे आए हुए हैं एग्जाम में, इनको आप बिल्कुल जो है छोड़िएगा मत, बार बार देखिए इस वीडियो को ताकि जो है याद हो जाए आपको। इसका उत्तर होगा पूछना, तर्क करना, निर्णय लेना, ठीक है। अगला प्रश्न है, कक्ष कक्षा तक पहुँचने वाली बच्चों की भोली अवधारणाओं को जानना किस प्रकार सहायक है? इसका उत्तर हुआ शिक्षक के लिए अपने शिक्षण को अधिक सार्थक बनाने की योजना में सहायक है, ठीक है। अगला प्रश्न है, अधिगम को प्रभावित करने वाले तत्व कौन-कौन से हैं? तो ये चार तत्व मैंने लिखे हैं छांट के पूरे, ये बार-बार एग्जाम में आते हैं। तो पहला तत्व है शिक्षार्थी का उत्प्रेरण यानी कि मोटिवेशन ऑफ लर्नर। दूसरा है शिक्षार्थी की परिपक्वता यानी कि मैच्योरेशन ऑफ लर्नर। तीसरा है शिक्षण युक्तियाँ यानी कि टीचिंग स्ट्रेटजीज। चौथा है शिक्षार्थी का शारीरिक और संवेगात्मक स्वास्थ्य यानी कि physical and emotional health of learner. अगला प्रश्न है, सार्थक अधिगम क्या होता है? निजी अनुभवों से ज्ञान की संरचनाओं का सक्रिय निर्माण ही होता है सार्थक अधिगम होता है। अगला प्रश्न है, विद्यार्थियों के प्रभावशाली अधिगम के लिए कौन सा कार्य प्रारंभिक कार्य है? तो हम देखते हैं, ये तीन कार्य मैंने लिखे हैं जो एग्जाम में आए हुए हैं। तो विद्यार्थियों के उन धारणाओं को जानना जिन्हें लेकर वे कक्षा में आते हैं, ठीक है। विद्यार्थियों के उच्चतर स्तर के प्रश्नों के उत्तर की अपेक्षा करना, ठीक है, ये भी सही है, बच्चे आपसे क्लास में जो है हाई लेवल के क्वेश्चन पूछें। अगला है, बच्चों को यह सिखाना कि वे अपने अधिगम प्रयासों को कैसे देखें और सुधार करें। अगला प्रश्न है, विकास के सिद्धांतों के बारे में निम्न में से कौन सा गलत है? ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, आपको कंफ्यूज करने के लिए चार ऑप्शन दिए रहेंगे, चारों आपको सही लगेंगे। तो अगर आपने पहले के पाँचों वीडियोस देखे हैं तो ये क्वेश्चन आप आराम से कर ले जाएँगे, बाल विकास के सिद्धांत, ठीक है। तो विकास परिपक्वन और अधिगम पर आधारित होता है, ठीक है, ये तो सही है। विकास वंशानुगत और वातावरण के बीच सतत अन्योन्य क्रिया से होता है, ये भी सही है। प्रत्येक बच्चा विकास के चरणों से गुजरता है, ये भी सही है। लास्ट है, विकास एक परिमाणात्मक प्रक्रिया है जिसका ठीक ठीक मापन किया जाता है, ये वीडियो गलत है, ये पॉइंट गलत है। तो जिन्होंने पहले वीडियो देखे होंगे उनको ये तीन पहले के तीन लाइन समझ में आ गए होंगे।
अगला प्रश्न है, किस विशिष्ट अन्योन्य क्रिया का परिणाम विकास के विविध मार्गों और निष्कर्षों के रूप में हो सकता है? तो वंशानुक्रम तथा पर्यावरण। अगला प्रश्न है, विद्यालय और समाजीकरण के बारे में क्या अवधारणा है? तो विद्यालय समाजीकरण का एक महत्वपूर्ण कारक है, ये एग्जाम में आ चुका है, ये सारे एग्जाम में आ चुके हैं। अगला प्रश्न है, जीनपियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के बारे में निम्नलिखित कथनों में से सही कथन कौन सा है? देखिए, इसके पीछे वाले लेक्चर्स में मैंने जीनपियाजे के संज्ञानात्मक विकास के ज्ञान के बारे में एक वीडियो बनाया था, पूरा का पूरा डिटेल उसमें पड़ा हुआ है। तो पियाजे का तर्क है कि संज्ञानात्मक विकास चरणों में आगे बढ़ने की अपेक्षा निरंतर होता है। ठीक है, ये तो गलत है। पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास के प्रश्न स्पष्ट सॉरी पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास के पांच स्पष्ट चरण प्रस्तावित किए हैं, ये भी गलत है। किसी चरण को छोड़ा नहीं जा सकता क्योंकि ये चरण स्थिर होते हैं, ये सही है। बच्चों के सांस्कृतिक आधार के अनुसार इन चरणों का क्रम बदला जा सकता है, यानी कि इनमें से जो है केवल तीसरा सही है, बाकी ये तीन ऑप्शन गलत हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, जीनपियाजे के द्वारा प्रस्तुत संरक्षण के प्रत्यय कॉन्सेप्ट से क्या तात्पर्य है? तो इसका उत्तर होगा, कुछ भौतिक गुणधर्म वही रहते हैं चाहे बाहरी आकृतियां बदल जाएं। अगला प्रश्न है, हॉवर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार बुद्धि के प्रकार एवं उनकी अवस्थाओं का वर्णन कीजिए। ठीक है, तो बुद्धि का प्रकार और उसकी अंतावस्था देखते हैं हम। यानी कि अगर जो है संगीतात्मक बुद्धि का प्रकार है तो वो आदमी वायलिन वादक हो सकता है। ठीक है, अगर वो बुद्धि उसकी जो है भाषिक प्रकार की है तो कवि हो सकता है। अगर अंतर्वैयक्तिक है तो चिकित्सक हो सकता है, स्थानिक है तो मूर्तिकार हो सकता है। ठीक है, या फिर हम ये कह सकते हैं कि वायलिन वादक जो होता है उस उसकी बुद्धि जो होती है संगीत संगीतात्मक प्रकार की हो सकती है, या कवि की बुद्धि जो होती है वो भाषिक प्रकार की होती है, चिकित्सक की बुद्धि होती है अंतर्वैयक्तिक होती है, मूर्तिकार की बुद्धि होती है स्थानिक होती है। ठीक है, इसको चाहे जैसे याद करें आप, बस कॉन्सेप्ट क्लियर रहना चाहिए।
अगला प्रश्न है, लेव वाइगोत्सी वाइगोत्स्की के अनुसार भाषिक विकास का मानव पर क्या प्रभाव पड़ता है? उत्तर होगा इसका, भाषिक विकास मानव चिंतन के स्वभाव को बदल देता है। ये पूरी लाइन आपको पता होनी चाहिए किसने कहा था। मानव चिंतन के बारे में वाइगोत्स्की ने क्या कहा, ये आपको याद होना चाहिए। भाषिक विकास मानव चिंतन के स्वभाव को बदल देता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, लारेंस कोलबर्ग, ठीक है, ये एक मनोवैज्ञानिक है। तो लारेंस कोलबर्ग के नैतिक तर्क के सिद्धांत की अनेक बातों के लिए आलोचना की जाती है। क्यों की जाती है? क्योंकि कोलबर्ग ने अपने अध्ययन को मूलतः पुरुषों के नमूनों पर आधारित रखा, ठीक है। इन्होंने केवल जो है अपने अध्ययन में केवल पुरुषों के नमूने लिए, स्त्रियों के नहीं लिए, इसलिए जो है इनके सिद्धांत की आलोचना की जाती है। अगला प्रश्न है, अधिगम के आकलन को कौन सा कथन उजागर करता है? ठीक है, तो शिक्षक विद्यार्थियों की चिंतन प्रक्रियाओं पर ध्यान देने के अलावा उनकी अवधारणात्मक समझ का भी आकलन कर, करता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र का क्या उद्देश्य है? ये बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है UP TET, CTET और ये कभी-कभी यूजीसी नेट के भी जो है पेडागॉजी के पार्ट में पूछ लेता है। तो बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र का क्या अर्थ है, देखते हैं। बच्चों के अनुभवों और उनकी आवाज़ को प्रमुखता देना, यानी कि giving primacy to children's experience and their voices, तथा बालक के मनोविज्ञान को समझते हुए उसके शिक्षा की व्यवस्था करना, ठीक है। तो मतलब वही चाइल्ड सेंटर एजुकेशन जो होता है, यानी कि बाल केंद्रित शिक्षा होती है, बच्चों को के मनोविज्ञान को समझकर उसके अनुरूप उनको शिक्षा देते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने कल बताया था आपको बुद्धि लब्धि यानी कि आईक्यू के बारे में, ठीक है। तो जिसकी जितनी आईक्यू होगी उसके हिसाब से थोड़ा सा उस पर फोकस करेंगे तो बच्चा आसानी से उस चीज़ को समझ जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया था कि अगर सत्तर से नीचे जो है आईक्यू है तो वो निश्चित क्षीण बुद्धि का व्यक्ति होगा, ठीक है। अगर सत्तर से उन्यासी के बीच में है तो वो क्षीण बुद्धि का होगा। ये अगर अस्सी से नवासी तक यानी कि एटी टू एटी नाइन तो मंद बुद्धि होगा, ठीक है। फिर नब्बे से एक सौ नौ यानी कि ninety two one hundred nine सामान्य बुद्धि का होगा। ये यूपी टेट में बार बार क्वेश्चन पूछता है आईक्यू लेवल। तो 110 से 119 के बीच में है तो उच्च सामान्य बुद्धि का व्यक्ति होगा। 120 से 129 का है तो श्रेष्ठ बुद्धि का व्यक्ति होगा, और 130 से ऊपर है तो वो प्रतिभाशाली होगा। जैसे पिछ, पिछले कुछ सालों में दो प्रश्न आ चुके हैं।
ऐसे क्वेश्चन बनाएगा, एक बच्चे की, बच्चे का आईक्यू लेवल 140 के ऊपर है तो वो किस श्रेणी में रखा जाएगा, तो वो प्रतिभाशाली होगा। ये अभी पिछले कुछ सालों में ये प्रश्न पूछा गया था। ठीक है, हम अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। पियाजे और वाइगोत्स्की के दृष्टिकोण का वर्णन है। तो पियाजे के अनुसार पहले विचार जन्म लेता है और वाइगोत्स्की के अनुसार भाषा का विचार पर भारी प्रभाव होता है। ठीक है, तो पियाजे ने कहा कि पहले विचार जन्म लेता है और वाइगोत्स्की के अनुसार जो है भाषा का विचार पर भारी प्रभाव पड़ता है। अगला प्रश्न है, विद्यालय यात्रा पर जाने के लिए पोती को अपने पिता से बहस करते हुए देखकर दादी कहती हैं, तुम अच्छी लड़की की तरह आज्ञाकारी क्यों नहीं हो? तुम लड़कों की तरह व्यवहार करोगे तो तुमसे कौन शादी करेगा? यह कथन निम्नलिखित में से किसको प्रतिबिंबित करता है? देखिए, ऐसे ही कुछ रीजनिंग टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, आपको जो है बहुत माथापच्ची करनी पड़ती है। पहले तो आप कंफ्यूज रहते हैं कि ये प्रश्न कह क्या रहा है, क्या आंसर पूछेगा, इसलिए पहले आप निश्चिंत होकर पहले पूरे प्रश्न को आराम से पढ़ लें। ठीक है, उसके बाद ऑप्शंस देखें। ऑप्शन में क्या है, लिंग समरूपता, तो ये लिंग समरूपता तो नहीं दर्शा रहा है। ठीक है, क्योंकि इसमें जो है लड़की और लड़के में जो है एक असमानता दिखाई जा रही है इस कथन में। ठीक है, अगला है लड़कियों और लड़कों के स्वभाव के बारे में रूढ़िबद्ध धारणा। ठीक है, तो ये भी गलत है। नहीं, ये सही होगा क्योंकि लड़कियों और लड़कों के स्वभाव के बारे में रूढ़िबद्ध धारणा, हाँ दोनों में दिखाया जा रहा है कि तुम लड़की नहीं, तुम लड़का नहीं हो, तुम लड़की हो, तुम्हें ये नहीं करना चाहिए, तुम्हें वो नहीं करना चाहिए। तो इस प्रकार की बातें इस कथन में कही गई हैं, तो यानी कि ये ऑप्शन सही है। फिर अगला ऑप्शन हम देखते हैं, लड़की के लिंग की गलत पहचान। ठीक है, तो ऐसा तो कुछ है नहीं कि लिंग, लिंग की पहचान नहीं की वह इस कथन में हो पाई है। सीधे सीधे कहा जा रहा है तुम लड़की हो, तुम्हें लड़कों जैसा व्यवहार नहीं करना चाहिए, तो ये ऑप्शन भी गलत है। बच्चों के पालन पोषण में परिवार की कठिनाइयाँ, ये तो बिल्कुल सरासर गलत है। ठीक है, तो केवल ऑप्शन दो जो है वो सही होगा। अगला प्रश्न है, आकलन असेसमेंट का क्या उद्देश्य होना चाहिए? तो आकलन से विद्यार्थियों को यह सहायता मिल, मिलनी चाहिए कि वे अपने शक्तियों और रिक्तियों को देख सकें और शिक्षक तदनुसार उन्हें ठीक कर सके। ठीक है, आकलन केवल स्मरण शक्ति का ही नहीं, बोधन और अनुप्रयोग का भी होना चाहिए। अगला प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार विशेष, विशेष आवश्यकता वाले किस शिक्षा व्यवस्था में पढ़ाना चाहिए? ठीक है, तो समावेशी शिक्षा व्यवस्था में इस प्रावधान के साथ साथ पढ़ाना चाहिए कि उनकी व्यक्तिगत आवश्यकताओं की पूर्ति की जाए। ये प्रश्न आया हुआ है। बयासीवां प्रश्न है, जिस कक्षा कक्ष में विविध पृष्ठभूमि से विद्यार्थी आते हों वहाँ एक प्रभावी शिक्षक को क्या करना चाहिए? ठीक है, तो समूह में वैयक्तिक भिन्नता को बताने के लिए उनकी सांस्कृतिक जानकारी पर ध्यान देना चाहिए। अगला प्रश्न है, संवेग और संज्ञान यानी कि इमोशन और कॉग्निशन में क्या संबंध है? तो संवेग और संज्ञान यानी इमोशन और कॉग्निशन परस्पर जुड़े हुए हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। अगला प्रश्न है, विविध शिक्षार्थियों वाली एक समावेशी कक्षा में सहयोगी अधिगम के लिए क्या करना चाहिए? तो सक्रिय रूप से प्रोत्साहन किया जाना चाहिए जिससे समवयस्कों की स्वीकार्यता बढ़े। ठीक है, तो सक्रिय रूप से प्रोत्साहित किया जाना चाहिए ताकि जो समवयस्क हैं उनकी स्वीकार्यता जो है बढ़ती जाए क्लास में। ठीक है, अगला प्रश्न है, एक शिक्षिका अपनी कक्षा में विविधता को संबोधित कर सकती है, कैसे कर सकती है? भिन्नता को स्वीकार करके और उसे महत्व देकर संबोधित। ठीक है, बच्चों की सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि का शिक्षा शास्त्रीय संसाधन प्रयोग करके कर सकती है और विभिन्न अधिगम शैलियों को समायोजित करके कर सकती है। ठीक है, अगला प्रश्न है, कोई शिक्षिका अपनी कक्षा में फर्नीचर की तीखी धार वाले किनारों को कई रुई सॉरी <laughs> किनारों को रुई से ढका रहने को कहती है और छुओ तथा अनुभव करो वाले सूचना पट्टों का प्रयोग करने को कहती है। वह किस वर्ग के विशेष शिक्षार्थियों की आवश्यकता पूर्ति करने का प्रयास कर रही है? तो देखिए, ये जो है दृष्टि विकलांग शिक्षार्थी यानी जो जिनकी आँखें काम नहीं करती है, अंधे अंधे बालकों के लिए। ठीक है, इनको दृष्टि विकलांग कहना ज़्यादा अच्छा होगा। ठीक है, तो अगला प्रश्न है, प्रतिभाशाली बच्चे के लिए सबसे अच्छे शैक्षिक कार्यक्रम क्या हो सकते हैं? तो प्रतिभाशाली बच्चा जो है उसके लिए सबसे अच्छा शैक्षिक कार्यक्रम हो सकता है कि उनके चिंतन को प्रेरित कर उन्हें विविध विचारों में व्यस्त रहने का अवसर दे दें। ठीक है, आखिरी प्रश्न है, विद्यालय में विद्यार्थियों की असफलता के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, तो विशेष जातियों और समुदायों से संबंधित विद्यार्थी असफल होते हैं क्योंकि उनमें योग्यता नहीं होती है, ये गलत बात है। अगर ऐसा होता तो मायावती आज <laughs> उत्तर प्रदेश की चीफ मिनिस्टर चार बार वो भी नहीं बन पाती। ठीक है, विद्यार्थी विद्यालयों में असफल होते हैं क्योंकि उनमें योग्यता नहीं होती है तथा उन्हें अधिगम के लिए उपयुक्त पुरस्कार नहीं दिए जाते हैं। ये भी गलत है क्योंकि विद्यार्थी जो होते हैं उनको समय समय पे पुरस्कृत भी किया जाता है, दंडित भी किया जाता है, ठीक है। तो ये कोई बड़ा कारण नहीं है। अगला है, विद्यार्थी असफल होते हैं क्योंकि शिक्षण उस तरीके से नहीं किया जाता है जो उनके लिए सार्थक हो। जैसे कि हमने अभी चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन यानी बाल केंद्रित शिक्षा की बात की, तो इस टाइप से नहीं पढ़ाएंगे तो जो है फिर क्या होगा कि बच्चे असफल हो जाएंगे, उनको जब समझ में नहीं आएगा कोई चीज़, तो ये ये ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला ऑप्शन है, विद्यार्थी असफल होते हैं क्योंकि विद्यालय व्यवस्था प्रत्येक विद्यार्थी की आवश्यकताओं और अभिरुचियों का ध्यान नहीं रखता है, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन सही है, यानी कि सी और डी सही है, ठीक है। तो कभी-कभी एक ऑप्शन सही होता है, कभी-कभी दो सही होते हैं, कभी-कभी जो है तीन सही होते हैं, कभी-कभी सही सारे ऑप्शन सही होते हैं। इसलिए जो है विकल्पों को ध्यान से पढ़िए और उसके उत्तर दीजिए, ठीक है दोस्तों। ये अब यहीं समाप्त होता है, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो है अगला अपडेट आपको मिल जाए। शाम तक मैं एक और वीडियो अपलोड करूँगा, ठीक है। वीडियो के बारे में कमेंट करें, कुछ और जानकारी अगर चाहिए तो उसके लिए मैं वीडियो बना दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शेयर करें ताकि जो है जितने भी भाई बहन हैं दूर दराज गांव में बैठे हैं उनको इस वीडियो का लाभ मिले जो कोचिंग नहीं ज्वाइन कर पा रहे हैं, ठीक है दोस्तों। नमस्कार, thank you.